इस समय झज्जर लघु सचिवालय के पास खड़े हैं। नॉमिनेशन के तीसरा दिन होने के बावजूद भी नेता यहाँ से नदारद दिख रहे हैं। उसका मेन कारण ये है कि अभी तक ना जजपा ने, ना भाजपा ने, ना कांग्रेस ने, ना अन्य किसी भी दल ने अभी तक टिकट वितरण नहीं किया है, ना सिंबल उन्होंने दिया है। हालाँकि कांग्रेस पार्टी ने साफ तौर पर जाहिर कर दिया है कि बिना सिंबल पर वो चुनाव लड़ेगी। कल लगातार जो कांग्रेसी जो नेता थे वो लगातार मीटिंगों का दौर कर रहे थे कि सर इस तरह से कैसे हुआ, सिंबल पर लड़ना चाहिए। कई मतभेद भी सामने आए, वो खुलकर अपने नेताओं को कुछ बोल तो नहीं रहे थे, हालाँकि ये कह रहे थे कि अगर सिंबल मिलता तो कांग्रेस पार्टी यहाँ से जीत सकती थी। अगर भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो भारतीय जनता पार्टी के जो नेता थे, जो चेयरमैन के जो दावेदार हैं, वो लगातार अपने आकाओं के दरबार में चक्कर लगा रहे हैं। वो चंडीगढ़ जा रहे हैं, वो दिल्ली जा रहे हैं। कभी नेता चंडीगढ़ मिलने का आश्वासन देते हैं तो कभी दिल्ली का, और वो लगातार कहीं ना कहीं अपनी गाड़ी को घुमाकर कभी चंडीगढ़ पहुँचते हैं, वहाँ से निराश होकर वो दिल्ली पहुँचते हैं। उनको पूरी तरह से आश्वासन नहीं मिला। लगातार उन्हें ये कहा गया कि आप तैयारियाँ करो और जल्द ही सिंबल का वितरण किया जाएगा। जैसे ही जजपा और भारतीय जनता पार्टी का जब गठबंधन टूटा, यानी अब ये अलग-अलग लड़ेंगी, तो जो जेजेपी के जो नेता थे वो भी अपने जुगत में लगे और वो सीधा ही दुष्यंत चौटाला से अपना कहीं ना कहीं जो निशाना है वो साधने लगे और लगातार जो जेजेपी के वरिष्ठ नेता हैं उनसे संपर्क करने लगे कि साहब हम भी चेयरमैन के प्रबल दावेदार हैं, हमें भी टिकट दे दिया जाए। अगर बात झज्जर की बात करूं तो ओबीसी ओबीसी की सीट थी, पहले ओबीसी डिक्लेयर कर दिया गया था, लेकिन ओबीसी का जैसे ही कोटा खत्म हुआ उसके बाद ये जो सीटें जनरल में आई तो अब ये पेच फंसा हुआ है। जातीय समीकरण भी सभी पार्टियां कहीं ना कहीं साधने में लगी। और बात एक चीज़ और भी मैं आपको बता दूं, जो उनके नेताओं के जो कारिंदे होते हैं वो वोटर लिस्ट तो लेके जा रहे हैं, वो अपने वोटरों को साधने का तो प्रयास कर रहे हैं, वो ये बात भी साबित करना चाह रहे हैं कि साहब हम कितने वफादार हैं, आपके लिए काम कर रहे हैं, क्योंकि उनके नेता हैं वो लगातार टिकटों के लिए चंडीगढ़ का जो है वो चक्कर लगा रहे हैं और लेकिन जो उनके नेता हैं उनको पूरी तरह से आश्वासन नहीं मिल पा रहा है, उनको जवाब नहीं मिल पा रहा है। और जो पार्टियां हैं, चाहे वो जजपा हो, इनेलो हो या भारतीय जनता पार्टी, वो पहले आप और पहले आपकी जो चीज़ें हैं वो कहीं ना कहीं वो आजमा रही कि कौन पहले फाइनल करे, पहले उसके बाद शायद हम लोग कर दें। तीन दिन हो चुके हैं, यहाँ पर एक भी नॉमिनेशन नहीं है, तो इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं हर पार्टियाँ पहल नहीं करना चाहती है ताकि वो ये ये सोच ले कि किस जाति में ये चेयरमैनी की टिकट दी है, उसके बाद शायद उस जाति को नज़रअंदाज करके दूसरी जाति पर वो निशाना साधे। तो अभी जजपा या इनेलो या भारतीय जनता पार्टी ने अपने तर्क से कोई भी पत्ता नहीं खोला है। अगर मैं कांग्रेस की बात करूं तो कांग्रेस पहले ही कह चुकी है कि हम सिंबल पर नहीं लड़ेंगे। अब कहीं ना कहीं कसमस कसमस है कि कई नेता जो कांग्रेस के थे वो लगातार अपनी दावेदारी कर रहे थे, लगातार जनता दरबार यानी दिल्ली दरबार में हुड्डा हुड्डा दरबार में वो हाजिरी लगा रहे थे, वहाँ से तो उनको निराशा मिली है। अब वो अपने कहीं ना कहीं अपने तौर पर मीटिंगें कर रहे हैं कि आप एकजुट हो जाओ, और हम निर्दलीय कहीं ना कहीं जो लड़ेंगे उससे कहीं ना कहीं चेयरमैन और कई जो निर्दलीय दावेदार हैं वो भी नॉमिनेशन नहीं करे। कमाल की बात यह है कि जो निर्दलीय जिसको भरना है वो भी इस वजह से थोड़े रुके हुए हैं कि भारतीय जनता पार्टी किसे देती है, जजपा किसे देती है, आईएनएलडी किसे किसे देती है, ये अभी देखने वाली बात है। तो मेरे हिसाब से कल या परसों में दो दिनों में टिकट फाइनल हो जाएगी, क्योंकि लास्ट डेट भी चार तारीख है, चार तारीख के बाद नॉमिनेशन खत्म हो जाएंगे। तो दो दिन है, अब दो दिन में पार्टियां अपने अपने तर्कस से पत्ते निकालेगी अपने नेताओं को। हालांकि जब वो दरबार में चंडीगढ़ जाते हैं, दिल्ली जाते हैं, तो उनको कह दिया जाता है जाइए तैयारियां करें और जल्द ही टिकट वितरण हो जाएगा, लेकिन उनके नाम की घोषणा होगी या नहीं, ये ये कहीं ना कहीं जो सवाल है वो रह जाता है। वो शाम को अपने घर आते हैं और फिर से वो अपने नेता जो अपने कार्यकर्ता है उनसे पूछते हैं कि कैसा हाल है। वो दिल्ली दरबार में भी असंतुष्ट रहे और उसके बाद वो झज्जर में भी लोगों को ये बताने का प्रयास करते हैं कि साहब हमारी टिकट कंफर्म है और जल्दी हमें टिकट की घोषणा हो जाएगी और मैं चेयरमैनी का प्रबल दावेदार हूँ और जल्दी हम लोग लड़ेंगे और मजबूती के साथ लड़ेंगे। अब सभी अपने अपने जो नेता हैं, हालांकि कैमरे के सामने कुछ बोलने को तैयार नहीं है, लेकिन हर वो नेता अपना दावेदारी जो है ना प्रबल करना चाहता है। वो कहता है कि मुझे अगर टिकट मिलती है तो मैं क्यों जीतूंगा। वो पूरी तरह से अपना समीकरण बता रहा है, अपने जातिगत समीकरण बताता है, वो अपनी पैठ बताता है, अपना वजूद बताता है और दावेदारी क्यों मेरी प्रबल है वो भी बताता है कि मैं भाजपा में इतने सालों से जुड़ा हूँ, जजपा से मैं इसलिए जुड़ा हूँ या इनेलो से मैं जुड़ा हूँ, इस वजह से मुझे टिकट मिलनी चाहिए। हालांकि कैमरे पर जब हम उनसे जानना चाहते हैं कि साहब अपनी दावेदारी के बारे में बताएं, तो कैमरे पर साहब कुछ बोलने को तैयार नहीं है। अब देखते हैं कि दो दिन के अंदर पार्टियां कैसे अपने पत्ते खोलती है और किन किन नेताओं की लॉटरी निकलती है और किन नेताओं को मायूसी हाथ लगती है। शुक्रिया।